एक तरफ नफरत, हिंसा, अहमकार और दूसरी तरफ महपत, भाईचारा और एक दूसरे की हिज़त जैसे मैंने यात्रा में कहा, अगर आप गटबंदन को समझना चाहते हो, एक लाइन में समझा जा सकता है, नफरत के बाजार में महपत की दुकान खोलते हैं हम इस देश में नफरत क्यों फैल रही है, ये नफरत का देश नहीं है, आप सब जानते हो आपके दिल में, हिंदुस्तान के नागरिकों के दिल में नफरत नहीं है, महपत है, प्यार है, एक दूसरे का आदर है तो सवाल उठता है, कि इस देश में नफरत क्यों फैल रही है, भाई और बहनों, नफरत का सबसे बड़ा कारण देश में अन्याए है, अन्याए युवाओं के किलाफ अन्याए, आप सब के किलाफ अन्याए, किसानों के किलाफ अन्याए, समाजिक अन्याए, आर्थेक अन्याए प्रधान मंत्री जी दो तीन बड़े अरब पतियों के लिए काम करते है उनका 16 लाग करोड रुपिया प्रधान मंत्री ने पिछले 10 सालों में माव किया है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ उन्होंने हिंदुस्तान के किसान का कितना कर्जा माव किया हिंदुस्तान के मजदूरों का कितना कर्जा माव किया इसलिए देश में नफरत फैल रही है 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है क्यूं? क्यूंकि बीजेपी ने छोटे वियापारियों को किसानों को स्मॉल और मीडियम वाले बिजनसेज को नश्ट कर दिया है एक तरफ नोट बंदी की, दूसरी तरफ GST लागू की नतीजा ये हुआ, जो लोग इस देश को रोजगार देते हैं छोटे बिजनस वाले, स्मॉल और मीडियम बिजनस वाले उन सब का काम बंद हो गया जहां भी देखो, बड़े बड़े उद्योग पतियों की मोनोपली बंदी है एक उद्योग पति के हाथ में हिंदुस्तान के सारे के सारे पोर्ट एरपोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर, डिफेंस की इंडेस्ट्री सारे की सारी नरेन रिबोधी जी ने एक उद्योग पति को पकड़ा दी आप लोगों के लिए इस देश में कुछ नहीं बचा है मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ इस देश में पिछ्री जात के कितने लोग है कितनी अबादी है पिछ्री जात की पचास परसेंट पचास परसेंट दलितों के कितनी अबादी है पंद्रा परसेंट आदिवासियों के कितनी अबादी है आथ परसेंट कितनी बनती है भाई कितनी होती है 73, 73 परसेंट अब देखिए 73% में से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में उनकी मालिकों की लिस्ट निका लिए आपको एक व्यक्ति नहीं मिलेगा 73% वाला उसके बाद मीडिया के मालिकों की लिस्ट निका लिए बड़े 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 इनके जो पत्रकार हैं उनकी list नखालिए आपको 73% मेंसे एक नहीं मिलने वाला है उसके बाद private hospital हो के बालिकों की list नखालिए school और college जो चलाते private school, private college private university उनकी list नखालिए उधर आपको 73% का कोई नहीं मिलेगा उसके बाद जो हिंदुस्तान को नपे ब्यूरोक्राइट चलाते आईएस वाले उनकी लिस्ट निकालिए उधर आपको तीन पिछले वर्ट के लोग मिलेंगे तीन दलिट मिलेंगे और एक आदिवासी मिलेगा और अगर हिंदुस्तान की सरकार सो रुपे खर्च करती है बजट में अगर सो रुपे खर्च होते हैं तो 73% की 6% की 6 रुपे की भागिदारी बनती है तो यह जो 73% है और उसमें अगर आप जोड़ना चाहते हो तो गरीब जेनरल कास के लोगों को भी जोड़ लो इनके लिए इस देश में कोई रास्ता नहीं बचा है पहले क्या होता था पहले पब्लिक सेक्टर होता था उसमे तो गरीबों को रास्ता मिलता था नोक्री मिल जाती थी सरकार में रोजगार मिल जाता था जैसे बिहार में तेजैस्चुची ने का किया जैसे 36 गर मैं हमने किया करनातक में तलंगाना में हम कर रहे हैं मगर नरेंद्र बोधी जी ने ये सारे के सारे रास्ते बंद कर दिये सेना में आप जाते थे वहां अगनीवीर लागू कर दिया अब देखना अगनीवीर लागू किया और अगनीवीर में पहली बार इस देश में दो तरीके के शहीद होंगे एक शहीद होगा उसको शहीद का दर्जा मिलेगा उसे पेंशन मिलेगी उसे कैंटीन मिलेगी और उसे गाउं में शहर में आदर मिलेगा दूसरा शहीद होगा अगनीवीर होगा वो शहीद होगा उसे शहीद का धर्जा नहीं मिलेगा उसको पेंशन नहीं मिलेगी उसको कैंटीन नहीं मिलेगी और उसको ट्रेनिंग भी सही नहीं मिलेगी एक तरफ चाइना के सैनिक पाकिस्तान के सैनिक सालों की ट्रेनिंग लेते हैं और हमारे युवाव को नरेंद मोदी छे महीने की ट्रेनिंग देने के बाद उनके सामने ख़ड़े करने की कोशिच कर रहा है नतीजा आप जानते हो मैं ज़़ादा नहीं बॉलना चाहता हूँ क्योंकि लालु जी को बोलना है यह देखो लालू जी को बोलना है मगर मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूँ बीजेपी के लोगों को गलत फेहमी में नहीं होना चाहिए हम लोग बीजेपी से रसे से नहीं डरते हमें कोई फरक नहीं पड़ता हम देश के लिए लड़ते हैं हम देश के लिए मरने के लिए तियार हैं और हम बीजेपी को आरे से सको यहां से हटा के इंडिया की सरकार बना कर दिखाएंगे आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिन नियाय का हक मिलने तक देश में जब भी बदलाव आता है वो बिहार में तुफान शुरू होता है यहां से तुफान बाकी प्रदेशों में जाता है यह बिहार जो है देश की राजनेती का नर्फ सेंटर है यहां से ही शुरुवात होती है आज देश में विचारधारा की लड़ाई है एक तरफ नफरत हिंसा अहंकार और दूसरी तरफ महबब भाई चारा और एक दूसरे की हिज़द जैसे मैंने यात्रा में कहा अगर आप गटबंदन को समझना चाहते हो एक लाइन में समझा जा सकता है नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोलते हैं हम इस देश में नफरत क्यों फैल रही है यह नफरत का देश नहीं है आप सब जानते हो आपके दिल में हिंदुस्तान के नागरिकों के दिल में नफरत नहीं है महबबत है प्यार है एक दूसरे का आदर है तो सवाल उठता है कि इस देश में नफरत क्यों फैल रही है भाई और बेहनों नफरत का सबसे बड़ा कारण देश में अन्याए है अन्याए युवाओं के किलाफ अन्याए आप सब के किलाफ अन्याए किसानों के किलाफ अन्याए समाजिक अन्याए आर्थे का अन्याए प्रधान मंत्री जी दो तीन बड़े अरब पतियों के लिए काम करते हैं दो तीन लोगों के लिए काम करते हैं उनका 16 लाग करोड रुपिया प्रधान मंत्री ने पिछले 10 सालों में माव किया है मैं आप से पूछना चाहता हूँ उन्होंने हिंदुस्तान के किसान का कितना कर्जा माफ किया हिंदुस्तान के मजदूरों का कितना कर्जा माफ किया इसलिए देश में नफरत फैल रही है 40 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है क्यूं? क्यूंकि BJP ने छोटे वियापारियों को, किसानों को, small और medium वाले businesses को नश्ट कर दिया है एक तरफ नोट बंदी की, दूसरी तरफ GST लाडू की नतीजा ये हुआ, जो लोग इस देश को रोजगार देते हैं छोटे बिजनेस वाले, small और medium बिजनेस वाले, उन सब का काम बंद हो गया जहां भी देखो, बड़े बड़े उद्योग पतियों की मोनोपली बंदी है एक उद्योग पति के हाथ में हिंदुस्तान के सारे के सारे पोर्ट, एरपोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर, डिफेंस की इंडेस्ट्री, सारे की सारी नरेन्र बोधीजी ने एक उद्योग पति को पकड़ा दी आप लोगों के लिए इस देश में कुछ नहीं बचा है, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, इस देश में पिछनी जात के कितने लोग है, कितनी अबादी है पिछनी जात की, 50% 50% दलितों के कितनी अवादी है 15% आदिवासियों के कितनी अवादी है 8% कितनी बनती है भाई कितनी अवाई 73, 73% अब देखिए 73% में से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कमपनियों में उनकी मालकों की लिस्ट निका लिए आपको एक व्यक्ति नहीं मिलेगा 73% वाला उसके बाद मीडिया के मालकों की लिस्ट निका लिए बड़े-बड़े बड़े-बड़े इनके जो पत्रकार हैं उनकी लिस्ट निका लिए आपको 73% में से एक नहीं मिलने वाला है उसके बाद private hospitalों के मालेकों की लिस्ट निका लिए स्कूल और college जो चलाते private school, private college, private university उनकी लिस्ट निका लिए उधर आपको 73% का कोई नहीं मिलेगा उसके बाद जो हिंदुस्तान को नपे ब्यूरोक्राट चलाते आई-एस वाले उनके लिस्ट निकालिए उधर आपको तीन पिछले वर्ट के लोग मिलेंगे टीन दलिट मिलेंगे और एक आदिवासी मिलेगा और अगर हिंदुस्तान की सरकार सो रुपे खर्च करती है बजट में अगर सो रुपे खर्च होते है तो 73% की 6% की 6 रुपे की भागिदारी बनती है तो ये जो 73% है और उसमें अगर आप जोड़ना चाहते हो तो गरीब जेनरल कास के लोगों को भी जोड़ लो इनके लिए इस देश में कोई रास्ता नहीं बचा है पहले क्या होता था पहले पब्लिक सेक्टर होता था उसमें गरीबों को रास्ता मिलता था नोकरी मिल जाती थी सरकार में रोजगार मिल जाता था जैसे बिहार में तेजेश्वी जी ने किया जैसे 36 गर में हमने किया करनाटक में तलंगाना में हम कर रहे हैं मगर नरेंद्र मोधी जी ने ये सारे के सारे रास्ते बंद कर दिये सेना में आप जाते थे वहां अगनीवीर लागू कर दिया अब देखना अगनीवीर लागू किया और अगनीवीर में पहली बार इस देश में दो तरीके के शहीद होंगे एक शहीद होगा उसको शहीद का दर्जा मिलेगा उसे पेंशन मिलेगी उसे कैंटीन मिलेगी और उसे गाउं में शहर में आदर मिलेगा दूसरा शहीद होगा अगनीवीर होगा वो शहीद होगा उसे शहीद का धर्जा नहीं मिलेगा उसको पेंशन नहीं मिलेगी उसको कैंटीन नहीं मिलेगी और उसको ट्रेनिंग भी सही नहीं मिलेगी एक तरफ चाइना के सैनिक पाकिस्तान के सैनिक सालों की ट्रेनिंग लेते हैं और हमारे युवाओं को नरेंद मोधी छे महीने की ट्रेनिंग देने के बाद उनके सामने खड़े करने की कोशिच कर रहा है नतीजा आप जानते हो मैं जादा नहीं बोलना चाहता हूं क्योंकि लालू जी को बोलना है यह देखो लालू जी को बोलना है मगर मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूँ BJP के लोगों को गलत फेमी में नहीं होना चाहिए हम लोग BJP से RSS से नहीं डरते हमें कोई फरक नहीं पड़ता हम देश के लिए लड़ते हैं हम देश के लिए मरने के लिए त्यार है और हम BJP को RSS को यहां से हटाके इंडिया की सरकार बना कर दिखाएंगे आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहन नियाय का हक मिलने तक देश में जब भी बदलाव आता है वो बिहार में तुफान शुरू होता है यहां से तुफान बाकी प्रदेशों में जाता है यह बिहार जो है देश की राजनेती का नर्फ सेंटर है यहां से ही शुरूआत होती है आज देश में विचारधारा की लड़ाई है एक तरफ नफरत, हिंसा, अहंकार और दूसरी तरफ महबद, भाईचारा और एक दूसरे की हिज़द जैसे मैंने यात्रा में कहा अगर आप गटबंदन को समझना चाहते हो एक लाइन में समझा जा सकता है नफरत के बाजार में महबद की दुकान खोलते हैं हम इस देश में नफरत क्यों पहल रही है यह नफरत का देश नहीं है, आप सब जानते हो आपके दिल में, हिंदुस्तान के नागरिकों के दिल में नफरत नहीं है महबद है, प्यार है, एक दूसरे का आदर है तो सवाल उठता है, कि इस देश में नफरत क्यों पहल रही है भाई और बहनों, नफरत का सबसे बड़ा कारण देश में अन्याए है अन्याए, युवाओं के खिलाफ अन्याए, आप सब के खिलाफ अन्याए किसानों के खिलाफ अन्याए समाजिक अन्याए, आर्थेक अन्याए प्रधान मंत्री जी दो-तीन बड़े अरब पतियों के लिए काम करते है दो-तीन लोगों के लिए काम करते है उनका 16 लाग करोर रुपया प्रधान मंत्री ने पिछले 10 सालों में माव किया है मैं आप से पूछना चाहता हूँ उन्होंने हिंदुस्तान के किसान का कितना कर्जा माव किया हिंदुस्तान के मजदूरों का कितना कर्जा माव किया इसलिए देश में नफरत फेल रही है 40 साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है क्यूं? क्यूंकि बीजेपी ने छोटे वियापारियों को किसानों को स्मॉल और मीडियम वाले बिजनसेस को नश्ट कर दिया है एक तरफ नोट बंदी की, दूसरी तरफ GST लागू की नतीजा ये हुआ, जो लोग इस देश को रोजगार देते हैं छोटे बिजनस वाले, स्मॉल और मीडियम बिजनस वाले उन सब का काम बंद हो गया जहां भी देखो, बड़े बड़े उद्योग पतियों की मोनोपली बंदरी है एक उद्योग पति के हाथ में, हिंदुस्तान के सारे के सारे पोर्ट एरपोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर, डिफेंस की इंडेस्ट्री आप लोगों के लिए इस देश में कुछ नहीं बचा है मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ इस देश में पिछ्री जात के कितने लोग है कितने अबादी है पिछ्री जात की 50 परसेंट fifty percent दलितों के कितने अबादी है 15 परसेंट aदीवासियों के कितने अबादी है how to present कितने बनती है वाई कितने होती है 73 थि 70 परसेंट अब देखिए 73% में से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कमपनियों में उनकी मालिकों की लिस्ट निका लिए आपको एक व्यक्ति नहीं मिलेगा 73% वाला उसके बाद मीडिया के मालिकों की लिस्ट निका लिए बड़े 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 इनके जो पत्रकार है उनकी लिस्ट निकालिए आपको 73% मेंसे एक नहीं मिलने वाला है उसके बाद private अस्पतालों के मालिकों की लिस्ट निकालिए school और college जो चलाते private school, private college, private university उनकी लिस्ट निकालिए उदर आपको 73% का कोई नि मिलेगा उसके बाद जो हिंदुस्तान को नपे ब्यूरोक्राइट चलाते हैं इस वाले उनकी लिस्ट निकालिए उधर आपको तीन पिछले वर्ट के लोग मिलेंगे टीन दलिट मिलेंगे और एक आदिवासी मिलेगा और अगर हिंदुस्तान की सरकार सो रुपे खर्च करती है बजट में अगर सो रुपे खर्च होते हैं तो 73% की 6% की 6 रुपे की भागिदारी बनती है तो ये जो 73% है और उसमें अगर आप जोड़ना चाहते हो तो गरीब जेनरल कास के लोगों को भी जोड़ लो इनके लिए इस देश में कोई रास्ता नहीं बचा है पहले क्या होता था पहले पब्लिक सेक्टर होता था उसमें गरीबों को रास्ता मिलता था नोकरी मिल जाती थी सरकार में रोजगार मिल जाता था जैसे बिहार में तेजेश्वी जी ने किया जैसे 36 गर में हमने किया करनातक में तेलंगाना में हम कर रहे हैं मगर नरेंद्र बोधी जी ने ये सारे के सारे रास्ते बंद कर दिये सेना में आप जाते थे वहां अगनीवीर लागू कर दिया अब देखना अगनीवीर लागू किया और अगनीवीर में पहली बार इस देश में दो तरीके के शहीद होंगे एक शहीद होगा उसको शहीद का दर्जा मिलेगा उसे पेंशन मिलेगी उसे कैंटीन मिलेगी और उसे गाउं में, शहर में आदर मिलेगा दूसरा शहीद होगा, अगनीवीर होगा वो शहीद होगा उसे शहीद का धर्जा नहीं मिलेगा उसको पेंशन नहीं मिलेगी उसको कैंटीन नहीं मिलेगी और उसको ट्रेनिंग भी सही नहीं मिलेगी एक तरफ चाइना के सैनिक पाकिस्तान के सैनिक सालों की ट्रेनिंग लेते हैं और हमारे युवाएं को नरेंद मोडी छे महीने की ट्रेनिंग देने क बाद उनके सामने करे करने की कोशिश कर रहा है नतीजा आप जानते हो मैं ज़ादा नहीं बोलना चाहता हूँ क्यूंकि लालू जी को बोलना है यह देखो लालू जी को बोलना है मगर मैं सिर्व यह कहना चाहता हूँ BJP के लोगों को गलत फेहमी में नहीं होना चाहिए हम लोग BJP से RSS से नहीं डरते हमें कोई फरक नहीं पड़ता हम देश के लिए लड़ते हैं हम देश के लिए मरने के लिए त्यार है और हम BJP को RSS को यहां से हटा के इंडिया की सरकार बना कर दिखाएंगे आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहन नियाय का हक मिलने तक देश में जब भी बदलाव आता है वो बिहार में तुफान शुरू होता है यहां से तुफान बाकी प्रदेशों में जाता है यह बिहार जो है देश की राजनेती का नर्व सेंटर है यहां से ही शुरूआत होती है आज देश में विचारधारा की लड़ाई है एक तरफ नफरत हिंसा अहंकार और दूसरी तरफ महबब भाई चारा और एक दूसरे की हिज़त जैसे मैंने यात्रा में कहा अगर आप गटबंदन को समझना चाहते हो एक लाइन में समझा जा सकता है नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोलते हैं हम इस देश में नफरत क्यों फैल रही है ये नफरत का देश नहीं है आप सब जानते हो आपके दिल में हिंदुस्तान के नागरिकों के दिल में नफरत नहीं है महबबत है प्यार है एक दूसरे का आदर है तो सवाल उठता है कि इस देश में नफरत क्यूं फैल रही है भाई और बेनो नफरत का सबसे बड़ा कारण देश में अन्याए है अन्याए युवाओं के खिलाफ अन्याए आप सब के खिलाफ अन्याए किसानों के खिलाफ अन्याए समाजिक अन्याए आर्थेक अन्याए प्रधान मंत्री जी दो तीन बड़े अरब पतियों के लिए काम करते है उनका 16 लाग करोड रुपिया प्रधान मंत्री ने पिछले 10 सालों में माव किया है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ उन्होंने हिंदुस्तान के किसान का कितना करजा माव किया हिंदुस्तान के मजदूरों का कितना करजा माव किया इसलिए देश में नफरत फैल रही है 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है क्यूं? क्यूंकि बीजेपी ने छोटे वियापारियों को किसानों को स्मॉल और मीडियम वाले बिजनसेज को नश्ट कर दिया है एक तरफ नोट बंदी की, दूसरी तरफ GST लाडू की नतीजा ये हुआ, जो लोग इस देश को रोजगार देते हैं छोटे बिजनस वाले, स्मॉल और मीडियम बिजनस वाले उन सब का काम बंद हो गया जहां भी देखो, बड़े बड़े उद्योग पतियों की मोनोपली बंदी है एक उद्योग पति के हाथ में हिंदुस्तान के सारे के सारे पोर्ट एरपोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर, डिफेंस की इंडेस्ट्री सारे की सारी नरेन्र बोधी जी ने एक उद्योग पति को पकड़ा दी आप लोगों के लिए इस देश में कुछ नहीं बचा है मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ इस देश में पिछ्री जात के कितने लोग है कितनी अबादी है पिछ्री जात की पचास परसेंट पचास परसेंट दलितों के कितनी अबादी है 15% आदिवास्यों के कितनी अबादी है 8% कितनी बनती है बाई कितनी अद्थी है 73, 70% अब देखिए 73% में से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में उनकी मालिकों की लिस्ट निका लिए आपको एक व्यक्ति नहीं मिलेगा 73% वाला उसके बाद मीडिया के मालिकों की लिस्ट निका लिए बड़े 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 इनके जो पत्रकार हैं उनकी लिस्ट निकालिए आपको 73% में से एक नहीं मिलने वाला है उसके बाद प्राइवेट हस्पतालों के मालिकों की लिस्ट निकालिए स्कूल और कॉलेज जो चलाते हैं प्राइवेट स्कूल, प्राइवेट कॉलेज, प्राइवेट उनिवर्सिटी, उनकी लिस्ट निकालिए, उधर आपको 73% का कोई नहीं मिलेगा, उसके बाद जो हिंदुस्तान को नपे, ब्यूरोक्राइट चलाते, आई-स वाले, उनकी लिस्ट निकालिए, उधर आपको ती तीन पिछले पर के लोग मिलेंगे, टीन दलिट मिलेंगे, और एक आदिवासी मिलेगा, और अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपे खर्च करती है, बजट में अगर 100 रुपे खर्च होते हैं, तो 73% की 6% की 6 रुपे की भागिदारी बनती है, तो यह जो 73% है, और उसमें अगर आप जोड़ना चाहते हो, तो गरीब जेनरल कास के लोगों को भी जोड़ लो, इनके लिए इस देश में कोई रास्ता नहीं बचा है, पहले क्या होता था? पहले पबलिक सेक्टर होता था, उसमें गरीबों को रास्ता मिलता था, नोकरी मिल जाती थी, सरकार में मगर नरेंद्र बोधी जी ने ये सारे के सारे रास्ते बंद कर दिये, सेना में आप जाते थे, वहां अगनीवीर लागू कर दिया, अब देखना, अगनीवीर लागू किया, और अगनीवीर में पहली बार इस देश में दो तरीके के शहीद होंगे, एक शहीद होगा, उसक पेंशन मिलेगी उसे कैंटीन मिलेगी और इसे गाउं में शेहर में आधर मिलेगा दूसरा शहीद होगा अगनीवीर होगा वो शहीद होगा उसे शहीद का धर्जा नहीं मिलेगा उसको पेंशन नहीं मिलेगी उसको कैंटीन नहीं मिलेगी और उसको ट्रेनिंग भी सही नहीं मिलेगी एक तरफ चाइना के सैनिक पाकिस्तान के सैनिक सालों की ट्रेनिंग लेते हैं और हमारे युवाओं को नरेंद मोदी छे महीने की ट्रेनिंग देने के बाद उनके सामने करे करने की कोशिश कर रहा है नतीजा आप ज जादा नहीं बोलना चाहता हूं क्योंकि लालु जी को बोलना है यह देखो लालु जी को बोलना है मगर मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूं BJP के लोगों को गलत फह्मी में नहीं होना चाहिए हम लोग BJP से RSS से नहीं डरते हमें कोई फरक नहीं पड़ता हम देश के लिए लड़ते हैं हम देश के लिए मरने के लिए त्यार हैं और हम बीजेपी को आरे सेस को यहां से हटा के इंडिया की सरकार बना कर दिखाएंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहन नियाय का हक मिलने तक देश में जब भी बदलाव आता है वो बिहार में तुफान शुरू होता है यहां से तुफान बाकी प्रदेशों में जाता है यह बिहार जो है देश की राजनेती का नर्व सेंटर है यहां से ही शुरूआत होती है आज देश में